And to take on uh, Sanjay Singh, we have with us uh, Ramesh Bidhuri. He's the Lok Sabha BJP MP from South Delhi. Bidhuri ji, बहुत बहुत धन्यवाद, आपने हमारे साथ बात किया। ये जो Manish Sisodia आरोप लगा रहे हैं कि BJP ने उनको offer किया कि अगर वो आम आदमी पार्टी तोड़ के BJP में आ जाते हैं तो उनके खिलाफ सारे केसेस ड्रॉप हो जाएंगे।
देखो, इनका नेचर है, ये विषय से चीज को भटकाना चाहते हैं, सब्जेक्ट से विषय से लोगों का ध्यान हटाना चाहते हैं, इनके नेचर में है ये। तो इसलिए भारतीय जनता पार्टी का किसी का मैसेज आया है तो वो तो सीबीआई की जांच में और भी काम करेगा, उसके खिलाफ भी एक्शन होना चाहिए। अगर किसी ने फोन किया है तो ऐसे व्यक्ति का मैसेज दिखा दो, टेलीफोन दिखा दो, किसको देखो, छूना भाग जाना, किसी के ऊपर थूकना भाग जाना, ये इनकी प्रवृत्ति है। केजरीवाल पहले पूरे हिंदुस्तान को बेईमान बताया था, सबसे एक एक करके नाक रगड़ के माफी मांगी थी, आपको ध्यान होगा।
आप कह रहे हैं कि ऐसा BJP से कोई offer नहीं आया है?
कोई, कोई सवाल ही पैदा नहीं होता। भाजपा नेशनलिस्ट पार्टी है, नेशनलिस्ट लोगों के लिए भाजपा के दरवाजे खुले रहते हैं। इनको कौन नहीं जानता कि सीए के विरोध में जब जो लोग बैठे हुए थे उनको ऊर्जा देने का काम इसी सिसोदिया ने कहा था। उसी सीए से लेके लोगों को बरगलाने की कोशिश की गई कि तुमसे तुम्हारे गरीब लोगों को भड़काया गया कि तुमसे तुम्हारे सबूत मांगे जाएंगे।